बन महुतसव के अंतरगरत आगरा जिले में तीन दिन में 43 लाग पौधे लगाए गए हैं शेहर से लिकर देहाद तक प्लानेटीशन का कार ब्यादिस्तर पर चल रहा है जिसकी मॉनिटरिंग वन भार दोरा की जा रही है सुतुनता तिवस की वर्षकाट के मौके पार आगरा में 7 लाग पौधे रुपे जाएंगे आजादी के अमरत महुतसव के अंतरगत इस समय बन महुतसव चल रहा है आज तीसरा दिन है वन महुतसव का जिसके अंतरगत आगरा में तकरीवन 43 लाग पौधे लगाए जा रहे हैं हमारे साथ डिएफो आगरा मौजूद है उनसे जानेंगे कि आखिर बन शेत्र क्यों होने चाहिए इससे आम जन जीवन को क्या फाइदा है कि देखे इस बार हम लोग है जंपत आगरा में करीब 50 लाग पौधे लगा रहे हैं और जो भियाण चला था पांज जुलाई च्छा जुलाई उसाज जुलाई को हमने कमरीब 5 जुलाई को यहां पर 36 लाग पौधे लगाए गया है आज भी गया है कुल अभी तक 42.400.000 लिख के सथापना हो रही है हम लोग उस दिन भी 15.000,000ten को करीब 7.000.000 पत्रे लगाएंगे इस प्रकार से हमारा जो अभ्यान चल रहा है प्रकार से आगरा को जो कि चंबल और यमुना के रिवाइंस में इस्थित है राउली के करीब है यहां बारिस भी कम होती है हमारा पुरा प्रयास है कि एक जन अंदोलनक रूप में पुरा आगरा के निवाशों का पुरा इंका सहुग लेकर के ऐसा किया जाए कि पुरा हमारा आगरा हरा भरा हो जाए यहां काफी अच्छे मात्रा में बारिस हो हमारा यमुना और चंबल का जल अबिरल हो जाए और यहां पर जलस्तर भी काफी उचा हो जाए यह हमलों के मनों कंच्छा है और बड़ा अच्छा परड़ाम भी दिखाई पड़ रहा है आगरा के जंपदवासी बहुत ही उस साथ के साथ हर जन हर ब्यक्ति हर किसक भाग ले रहा है और पोधे लगा रहा है अगर पॉलूशन की लेर की बात करें तो आगरा टॉप 10 शहरों में आता है तो क्योंकि कॉंक्रीट के यहां जंगल एक तरीके से कई बहवन बन रहे हैं बन शेत्र कम हो रहे हैं तो शेहरी शेत्र में किस तरीके के जो पार्क है या जैसे आप मियावा की पार्क बिक्सित कर मैं पिछले दो साल से देखा मैंने कि 2020 में जो पौदे लगाए गए थे वहां व्यक्ति प्रविस नहीं कर सकता है मार्च 2022 और अभी पांच जुलाई को यहां प्रभारी मंत्री भूपिन चोदरी आये डियम साब उन सभी ने पौदे लगाए हैं देखे आगरा एयर क्वाल कि आसपास और नगर सीमा कंतरगत जो है मिया बागी पत्ति से पौद लगा रहे हैं इस वार हम लोग करीब चौन हजार पौद लगा रहे हैं यहां के जगह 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 जो है लिएम साब के कैमपाफिस में जी आइसी में यूपीए साइडिसी नेसलि एरिया में कि इस बाइस में भी हम लोगों ने यहां अच्छा जंगल यहां पर त्यार हो जाए कार्बन सिंक रूप में काम करें हमारे जो ताजमाल है हमारे जो और रास्ते धरोवर हैं उन पर किसी पकार का बनेसाट गैस का प्रभाव ने पड़े यहां की एर क्वालिटी हमेसा हमेस जल्दी-जल्दी जो मस्ट एयर क्यों में आते हैं उस सव लो ह़ाराज है हमारा प्रयास है और हम सफल होंगे कि हमारा मिया भाकी-तीलुक्यंता करा रहा है बहुत ही अच्छा और सफल बिश्वपन है यह मंडल की रूप में जो भी वाइव मंडल में जो भी कार्बन डेक्स का रेप्रफाव है जो भी कारक है उसको दूर करने के रूप प्यास करते हैं हम इसमें सफल रहेंगे तो अगर आप सहरी शेतर में हैं और आपके पास अगर चार सो बर मीटर जगे है उसमें आप अपना भवन भी बनाईए और मिया वाकी जो पार्क है वो भी विक्सित कीजिए जहां डेल फीट की जो दूरी पर पौदे लगाए जा सकते हैं और यह वो पूरी पूरी पौदे ह परियापत मात्रा में लोगों को मिलेगी इसके साथ ही परियावड सुद्ध भी रहेगा वनिवाग केंप आपने साथी इकवाल के साथ बिजय बगहेल सी नियूस आगरा